सहारा निवेशकों के लिए इस वक्त की बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा क्या बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। दोस्तों ये न्यूज़ हमें एटीएन से मिल रही है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा क्या बड़ी अपडेट है। लोग अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, फिर भी उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है। लोग किस तरह से कैसे एक एक रुपये जुटा करके सहारा इंडिया में पैसा निवेश किए थे, लोग परेशान है, फिर भी उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है। तो आगे क्या है मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा। तो चलते सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, किसी के हजारों तो किसी के लाखों सहारा के एजेंट की धोखाधड़ी, अब सिर्फ मिल रहा है आश्वासन। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल आपने सही सुना। यदि लोग अपने पैसे की मांग को लेकर ऑफिस में जाते हैं तो उनको एक आश्वासन ही मिलता है और उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है, लोग परेशान हैं। आगे क्या है मैं आपको अभी एक वीडियो भी दिखाऊंगा ताकि जो भी है आप लोग देख सकें। उसके बाद ये देखिए, समस्तीपुर जिले के पटोरी प्रखंड के मछिया देवी ने बताया कि उन्होंने भविष्य की चिंता में मेहनत मशक्कत कर दस हजार रुपये इकट्ठा किया था। सहारा इंडिया के एजेंट ने उन्हें विश्वास दिलाया था कि वे पाँच से छः साल के अंदर जो है रकम दुगना हो जाएगा और जो है आपका पैसा मिल जाएगा, कोई परेशानी नहीं होगी। बहुत सारे लोग जो है सहारा इंडिया में पैसा निवेश किए थे, बट क्या हुआ, उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है। आगे क्या है मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं, तो आप लोग देखिएगा।
दस हज़ार रुपया सर हम दो रुपया तीन रुपया जमा कर कर हम दस हज़ार रुपया जमा किए और कमैनी खटैनी कर हम पैसा जमा किए। बोला दीपन कि जो ठीक है आप दस हज़ार रुपया जमा कीजिए, दस हज़ार में साढ़े पाँच साल में हम दुगुना देंगे।
तो भाई आप लोग देखिएगा।
पाँच सौ रुपया रोज कमाते थे, तीन सौ रुपया रोज जमा करते थे सहारा इंडिया में।
पाँच सौ रुपया डेली कहाँ से कमाते थे?
पंचर बनाते हैं।
साइकिल का पंक्चर बना के पाँच सौ डेली अर्जित करते थे और उसमें से तीन सौ रुपया आप जमा कर रहे थे।
हाँ। जी जी।
काहे कर रहे थे, क्या लक्ष्य था?
वही घर द्वार बनाने का।
फिलहाल दोस्तों आपने सही सुना, लोग एक एक रुपये इकट्ठा करके सहारा इंडिया में पैसा निवेश किए थे कि उनका एक न एक दिन पैसा मिलेगा और उस पैसे से कुछ कर सकेंगे। तो फिलहाल क्या हुआ, लास्ट में उनका पैसा नहीं मिल पाया और लोग परेशान हैं। जिस तरह से इसमें बताया जा रहा है, पंचर बना करके मजदूरी करके एक दो रुपये इकट्ठा कर करके जो है सहारा इंडिया में पैसा निवेश किए थे, बट उनका जो पैसा है नहीं मिल पा रहा है। दोस्तों आप लोग आगे देखेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा, बॉन्ड पेपर भी इनके पास है,
सही सुना, यह उन लोगों की पीड़ा है जो सहारा इंडिया में पैसा जमा करने के बाद धोखाधड़ी का शिकार हुए हैं।
तो आप लोग देख सकते हैं। देखिए,
पटोरी शहर की मछिया देवी ने खेत में मजदूरी करके।
तो आप लोग देख रहे हैं जिस तरह से लोग परेशान हैं अपने पैसे की मांग को लेकर कि सरकार जो है जल्द से जल्द निवेशकों का पैसा वापस करे। फिलहाल पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन तो शुरू हुआ, लेकिन उनका जो पैसा है वो नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि जब लोग अप्लाई करते हैं तो उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जा रहे हैं। कहीं ना कहीं कुछ फॉर्म में कुछ ना कुछ गड़बड़ियां हैं, क्योंकि जिस समय सहारा इंडिया में पैसा निवेश करते थे लोग, उतने ही समय लोगों का जो कागजात है उतना अच्छा नहीं था। उसी के अकॉर्डिंग जो है इतने समय जो है जो भी लोग अप्लाई कर रहे हैं उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जा रहे हैं, उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ दिखाई पड़ रहे हैं, इसके वजह से लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो जा रहे हैं, लोग पैसा नहीं पा रहे हैं, तो लोग परेशान हैं। उसके बाद लोगों का ये भी कहना है भुगतान किया जाए जल्द से जल्द ऑफिस के माध्यम से। तो फिलहाल आप लोग कमेंट जरूर करें भुगतान किस तरह से होना चाहिए। उसके बाद आगे क्या है मैं आपको दिखाना चाहूँगा क्या है। अक्सर लोग किसी के झांसे में आकर गलत कदम उठा जाते हैं और फिर बाद में उन्हें हजारों या लाखों का नुकसान हो जाता है। ऐसे ही कुछ समस्तीपुर की एक महिला के साथ हुआ। जिले के पटोरी प्रखंड की रहने वाली मछिया देवी ने लोकल 18 को बताया कि वे खेत में मजदूरी करती थी, जहां घास छीलने का काम करते थे। उन्हें जो मजदूरी मिलती थी वे प्रतिदिन पाँच से दस रुपये बचाकर इकट्ठा कर रहे थे। जब उन्होंने दस हजार रुपये जमा कर लिया तब सहारा इंडिया के एजेंट ने उन्हें झांसा दिया कि अगर वे यह पैसा सहारा इंडिया में जमा करें तो साढ़े पाँच साल में दोगुना हो जाएगा, यानी यह बीस हज़ार रुपये हो जाएगा। लेकिन सात से आठ साल बीतने के बाद भी उन्हें अपनी रकम वापस नहीं मिल पा रही है। हर हफ्ते ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ता है, लेकिन सिर्फ विश्वास ही मिलता है। दूसरी घटना तारा धमौन के शंभू राय ने साइकिल के पंक्चर बनाकर प्रतिदिन पाँच से छः सौ रुपये कमाई करते थे, जिसमें से तीन सौ रुपये प्रतिदिन सहारा इंडिया में जमा करते थे। कुल जमा एक लाख से अधिक कर लिया। अब उन्हें भी हर चार से पाँच दिन में ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ता है और खाली हाथ लौटना पड़ रहा है। सहारा इंडिया में पैसा जमा करने वाली मछिया देवी की पीड़ा। समस्तीपुर जिले के पटोरी प्रखंड की मछिया देवी ने बताया कि उन्होंने भविष्य की चिंता में मेहनत मशक्कत कर दस हजार रुपये इकट्ठा किया था। सहारा इंडिया के एजेंट ने उन्हें विश्वास दिलाया था कि वे इस राशि को जमा करने पर साढ़े पाँच सालों में दुगना यानी बीस हजार रुपये प्राप्त करेंगे। हालांकि अब सात से आठ साल हो चुके हैं और उन्हें अपना पैसा वापस नहीं मिल पा रहा है। वह लगातार ऑफिस का चक्कर काट रही है, लेकिन कोई समाधान नहीं मिल पा रहा है। मछिया देवी की यह स्थिति दिखाती है कि कैसे प्रलोभ की वजह से धोखाधड़ी के शिकार लोग अपनी मेहनत की कमाई को खो देते हैं और प्रशासनिक तंत्र में अपनी समस्याओं को हल करने के लिए जूझते हैं। अब मछिया देवी को समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें क्या करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना। बहुत सारे लोगों का पैसा फंसा हुआ है, लोग परेशान हैं, अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, फिर भी उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है। लोग पूरी तरह से परेशान हैं अपने पैसे की मांग को लेकर। तो सरकार को चाहिए जल्द से जल्द लोगों का भुगतान करे और उनका जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाए। इस वीडियो के माध्यम से जो भी था मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया है और जो भी हमें अपडेट मिलेंगी तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन करूंगा। इससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और जो भी नई वीडियो मिलेंगी तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन करूंगा। इस वीडियो के माध्यम से बस इतना। जय हिंद।